हेलो एवरीवन, आज मैं आपके सामने एनुअल syllabus लेके आई हूँ जो कि सेशन 2021 और 22 का है। ये है क्लास प्रेप, जिसको यूकेजी भी कहते हैं और कोई जगह सीनियर केजी भी कहते हैं। ये कंप्लीट syllabus है जो अभी एग्जाम्स होंगे फेब और मार्च में। ये मैं आपके लिए इसलिए लेके आई हूँ कि जिससे कि, अ, जो बच्चे एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं क्लास फर्स्ट के लिए, तो एक, अ, ऐसा होता है ना समरेटिव कि आप इतना syllabus थोड़ा सा कवर करवा दीजिए यूकेजी क्लास में जो बच्चा पढ़ चुका है तो क्या है उसके लिए भी आसान रहेगा। और अगर कुछ आप अच्छी classes, interactive online classes चाहते हैं तो आप वो Yellow Class के लिए ले, अ, क्लास से भी ले सकते हैं।
Yellow Class India's biggest live और इंटरैक्टिव लर्निंग हॉबी प्लेटफॉर्म है, जिसमें 3 टू 16 इयर्स एज ग्रुप के बच्चे different hobbies like art, craft, dancing, singing, cooking, yoga learn कर सकते हैं। Yellow Class में Maths, English, GK and logical reasoning की भी classes अवेलेबल हैं। Yellow Class is trusted by more than 20 lakh kid और every month more than 10 lakh kid अपनी हॉबीज़ सीखते हैं। इन Yellow Class सारी classes प्रोफेशनल और, अ, एक्सपर्ट मेंटर से फ्री में दी जाती हैं। सेलिब्रिटी मेंटर्स जैसे शान, रिपुदमन हांडा, विद्या मालवडे भी इसमें टीच करते हैं। Yellow Class में डिफरेंट हॉबीज़ के साथ साथ बच्चे प्राइजेस भी जीत सकते हैं, जैसे Apple Laptop, Apple iPad, Amazon vouchers. January में Yellow Class में एक कॉन्टेस्ट चल रहा है जिसमें बच्चे को Apple Laptop और 1 लाख का कैश भी जीत सकते हैं। कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए Yellow Class ऐप डाउनलोड करना है, लिंक description box में दिया हुआ है। सो स्टार्ट अटेंडिंग classes. जो बच्चे ऊपर बताए गए स्टेप्स को कंप्लीट कर लेंगे वो ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाएंगे कंपटीशन के लिए। Yellow Class एक गिव अवे अनाउंस कर रहा है अपने YouTube चैनल पे, जहां बच्चे Apple iPhone 13 जीत सकते हैं। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए बच्चों को एक अपने टैलेंट शो करते हुए एक वीडियो बनाना है। Yellow Class YouTube चैनल में जाना है, लिंक description box में दिया हुआ है। गिव अवे में पार्टिसिपेट करें और आईफोन 13 जीतने के लिए तैयार रहें। So don't forget to download app.
तो Yellow Class में आपको काफ़ी अच्छी अच्छी classes मिल जाएंगे, तो description box में आप एक बार ज़रूर लिंक चेक कर लीजिएगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। इंग्लिश फर्स्ट मैं इंग्लिश की बात करूंगी। इंग्लिश में, अ, दो टाइप से होगा, रिटन एंड ओरल। रिटन में क्या क्या आ रहा है आप ये देखिए, पहले syllabus क्या क्या कवर हुआ है। इज एम आर आएगा, then use of yes, no, on, in, under, a और एन, जिसमें वॉवल में लगेगा कॉन्सोनेंट में लगेगा। ये मैंने अपने बच्चे के भी वीडियो, अ, वीडियो आपसे शेयर किए थे शॉर्ट्स में। और इन ऑन अंडर का लगेगा, और येस नो होता है इज दिस अ बस या फिर इज दिस अ कैट, इस तरीके से। फिर यूज़ ऑफ हैज़ हैव आएगा, ठीक है, use of has have, he she it they, ठीक है। तो इसलिए ये सीबीएसई के स्कूल का syllabus है। जो पेरेंट्स को थोड़ी सी भी, अ, मीन्स कंफ्यूजन होती है तो मैं वो भी क्लियर कर दूं। और ये यूकेजी क्लास का syllabus है, जो बच्चे अब फर्स्ट क्लास में जा रहे हैं, ठीक है। Use of this, these, that, those आएगा। रिटन पार्ट की मैं बात कर रही हूँ, किस तरीके से कैसे क्या आएगा। फिर use of I, I am, you are, we are, my, your and our, ये आएगा। Then singular plural, singular plural में सिर्फ एस वाले आएंगे, सिर्फ वन और मैनी जैसे होता है ना, ब-, अ, simple pen, pens, book, books, इस तरीके से। कर्सिव राइटिंग आएगी कैपिटल ए टू जेड, ये ध्यान रखिएगा, capital A to Z. L K G class में स्मॉल कर्सिव लेटर्स करा, करा दिए जाते हैं, स्मॉल ए टू जेड, ठीक है। फिर short and long vowel sound आएंगे डबल ओ डबल ई के, ठीक है, डबल ओ डबल ई के। डेज ऑफ द वीक जिसमें बच्चे को पूरे लिखने होंगे, संडे मंडे वो स्क्रैम्बल फॉर्म में दे सकते हैं या फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में दे सकते हैं। Then five sentences myself, my school, my home, my teacher पे आपको तैयार करवाने हैं और उसमें से जो भी आए, मतलब ये चार ऑप्शंस हो सकते हैं जो ऐसे आएगा। डायग्राफ्स में ये कवर करेंगे श, च, व के words, S H, C H, W H के वर्ड्स, ये आप देख सकते हैं। देन आएंगे फ्रूट्स, कलर्स, वेजिटेबल, फ्लावर्स, इसमें नेम आएंगे फाइव फाइव, तो आपको स्पेलिंग्स पता होनी चाहिए जैसे मैंने हर बार आपसे शेयर किया है। देन एक्शन वर्ड्स आएंगे, सिंगिंग, Dancing, cooking, प्लेइंग, इस तरीके से। फिर स्पेलिंग्स आएंगी, इंग्लिश की ही बात कर रही हूँ अभी, पेट एनिमल्स, डोमेस्टिक एनिमल और वाइल्ड एनिमल्स की। ब्लेंड्स आएंगे फ्लो, ब्लो, क्लो, स्लो, प्ला, यानी F L, B L, C L, S L और प्ला। तो प्लीज़ ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखिएगा। मैं रिटर्न यूकेजी क्लास का syllabus आपसे शेयर कर रही हूँ। और आएगा पिक्चर कंपोजिशन सिंपल, जिसमें पूछेंगे how many colours are there in this picture, इस टाइप से, ठीक है। ओरल में पूछ सकते हैं आपसे one and many, opposite, opposite भी मैंने अभी आपसे लास्ट प्रीवियस वर्कशीट में शेयर किए थे। रीडिंग होगी, राइम्स होंगी, स्पेल भी कहते हैं जिसमें ओरल डिक्टेशन बोलेंगे, ठीक है। इंग्लिश राइम्स जो भी आपके बच्चे के syllabus में है वो कवर की जाएंगी। और एक स्टोरी टेलिंग भी होता है जिसमें आएगा, मीन्स, अ, स्टोरी टेलिंग होता है syllabus में, तो वो आपके बच्चे के अकॉर्डिंग है जो उसके syllabus में हो। जैसे मेरे बच्चों के, अ, syllabus में है गुड मैनर्स विद बनी। तो ये मैंने कंप्लीट इंग्लिश का syllabus शेयर किया आपको, ओरल और रिटन। अब मैं बारी करती हूँ हिंदी की। हिंदी में देख लीजिए आप साफ साफ, यूकेजी क्लास में कई लोग कहते हैं किस कहाँ तक क्या आएगा। मात्रा आएगी आ ई ई उ, मतलब सारी जो है ना मात्रा वर्णमाला सारे ही उसके मात्रा आएंगी बारह खड़ी की। देन लिखने को आ सकता है अंगों के नाम, जानवरों के नाम, रंगों के नाम, फलों के नाम। फिर वाक्य बनाएं, जैसे घर दे दिया या खिलौना दे दिया तो फिर उससे वाक्य बच्चे बनाएंगे। फिर री से ऋषि का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है ये आप ध्यान से देख लीजिए, हाँ। फिर रा रेफ की मात्रा आएगी और रा पदेन की मात्रा आएगी, जो ऊपर लगता है ना रूपा रूप में। और कुछ कुछ व-, कुछ कुछ अक्षर आएंगे जिसमें आधे अक्षर भी कवर करते हैं। तो ये ज़रूर इम्पॉर्टेंट है चार चीज़ें। बाकी तो बच्चे चलिए जब ये बारह खड़ी कर लेते हैं तो ये चार चीज़ें बच्चे कर लेते हैं, बट ये थोड़ा सा टफ पड़ता है। मेन, अ, हिंदी का ही syllabus थोड़ा सा टफ पड़ता है बच्चों के लिए। ओरल में बा-, बात करूं तो रीडिंग, राइम्स, स्पेल भी, ओरल डिक्टेशन, जिसमें ओरल में पूछेंगे अंगों के नाम, जानवरों के नाम, रंगों के नाम और फूलों के नाम।
हिंदी राइम्स में जो भी आपके आपके बच्चे के syllabus में हो वो कवर किया जाएगा। और कहानी कोई एक होती है चतुर्कोण, जिसमें जैसा सिखाएगा, मेरे बच्चों के में है ये चतुर्कोण। अब बात करती हूँ मैं Maths की। Maths में आप देख लीजिए सब्ट्रैक्शन, एडिशन, नंबर नेम्स आएंगे 1 से लेके 100 तक, और, अ, रोड काउंटिंग आएगी 330 तक लिया है, जैसे मेरे बच्चों के syllabus में 350 तक है। Small and bigger number, backward counting 69 to 1 ली है। आफ्टर, बिफोर, बिटवीन आएगा, ग्रेटर देन, लेस देन या equal to, ascending descending order, skip counting आएगी टू, टू, थ्री और 10 की, और वर्ड्स प्रॉब्लम आएंगी कि इसके पास 2 बुक्स थी, 2 पेन्स थे, फिर कितना अब इसके पास हुए, इस तरीके से। रोड काउंटिंग में मैं ओरल की बात कर रही हूँ, ओरल में आएगा 1 से लेके 300 तक, नंबर नेम्स आने चाहिए 50 to 100, what comes after, before, between, backward counting 69 to 1। ठीक है, ईवीएस की बात करूँ, ईवीएस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और टफ पड़ता है क्योंकि इसमें स्पेलिंग्स बहुत लर्न करनी होती हैं। तो ईवीएस में आएगा months of the year, opposite, insect, plants, trees, flower, birds. ठीक है, प्लांट्स में प्लांट्स 5 टाइप के नहीं लर्न करने हैं, इसमें सिर्फ प्लांट और ट्री में है वो पार्ट ऑफ द प्लांट। ठीक है, fruits, dry fruits, vegetable, dry fruits में स्पेलिंग्स लर्न करनी है, वेजिटेबल्स में लर्न करनी है, बर्ड्स की, फ्लावर्स की लर्न करनी है, फ्रूट्स की लर्न करनी है। Food we eat and their sources, animal से मिलते हैं कि प्लांट से मिलते हैं वो, बेवरेजेस, सुपरमार्केट, मॉल, नेबरहुड, ये सब आएगा। बेवरेजेस में बच्चे को पता होना चाहिए जैसे कि सर्दियों में क्या पीते हैं, गर्मी में क्या पीते हैं, कितने टाइप्स की होती है। इसमें स्पेलिंग्स नहीं है, बेवरेजेस में स्पेलिंग्स नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। Then shapes, community helpers, places of worship, जहाँ जहाँ पूजा करते हैं, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आएगा। ठीक है, पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर आएंगे और आवर प्लानेट अर्थ। अर्थ में भी मैं अभी आपसे फर्दर ये जो दो टॉपिक हैं इस पे वीडियो आपको ल-, लेके आऊँगी कि क्या-क्या उसमें पूछ सकते हैं, और इसमें भी स्पेलिंग्स हैं कंप्यूटर में और अर्थ में। ठीक है, तो ये एक syllabus है यूकेजी क्लास का। उम्मीद करती हूँ आपको ये हेल्पफुल लगा होगा। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।